हेलो दोस्तों, मैं हूं आपके संग Anamika and welcome to entertainment spices. तो दोस्तों आपको बता दें कि जल्द Salman Khan Karan Johar की मूवी में आने वाले हैं और ये बात सौ पते की है। दरअसल आपको बता दें 25 साल पहले Salman Khan Karan Johar की फिल्म में नजर आ चुके हैं। वो फिल्म थी कुछ कुछ होता है, जिसमें शाहरुख खान काजोल भी नजर आए थे। और इस साल यानी 2023 में ही Salman Khan Karan Johar की फिल्म में काम करने जा रहे हैं और इस फिल्म को डायरेक्ट करने वाले हैं vishnuvardhan, जिनकी फिल्में ज्यादातर एक्शन मूवीज ही होती हैं। और माना जा रहा है इस फिल्म से उम्मीदें की जा रही हैं कि इस फिल्म में रोमांस कम एक्शन ज्यादा दिखाया जाने वाला है। क्या है पूरी बात जानेंगे इस वीडियो के जरिए, लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों इंडस्ट्री में खूब सारी चर्चाएं हो रही हैं और उस चर्चा के बीच Salman Khan और Karan Johar की 25 साल बाद आने वाली फिल्म को लेकर है। दोनों ने आखिरी बार 1998 में रिलीज हुई फिल्म कुछ कुछ होता है में काम किया था। अब दोनों एक एक्शन फिल्म पर साथ काम करेंगे जिसे Karan Johar प्रोड्यूस करेंगे। ये एक एक्शन फिल्म होगी जिसके निर्देशन का जिम्मा shershah फेम डायरेक्टर vishnuvardhan का होगा। आपको बता दें नवंबर 2023 में ये फिल्म फ्लोर पर आ सकती है। मेकर्स इसे अगले साल क्रिसमस पर रिलीज करने की प्लानिंग पूरी तरह से कर रहे हैं। और ये भी चर्चा है कि मैसिव एक्शन फिल्म में कई जबरदस्त एक्शन सीक्वेंस होने वाले हैं जो पहले कभी नहीं हुआ। फिल्म के एक सोर्सेज का मानना है कि एक स्पेशल प्रोजेक्ट है, फिल्म से जुड़े सभी लोग इसे नवंबर 2023 तक शुरू करने के लिए एक्साइटेड हैं। shershah के बाद हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में vishnuvardhan की ये दूसरी फिल्म हो सकती है और सब कुछ ठीक रहा तो इसका प्री प्रोडक्शन वर्क इसी महीने शुरू हो जाएगा। फिल्म का टाइटल और बाकी की स्टार कास्ट अभी तक फाइनल नहीं हुई है और जब ये फाइनल होगी हम आप तक खबर पहुंचा देंगे। सूत्रों ने यह भी बताया है कि सलमान, करण और vishnuvardhan बीते 6 महीने से इस प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं। सलमान टाइगर 3 की शूटिंग पूरी होने के बाद इस फिल्म की शूटिंग शुरू कर देंगे। सलमान की वर्क फ्रंट की बात करें तो टाइगर 3 पर जुटे हुए हैं। मनीष शर्मा निर्देशित ये फिल्म इसी साल दिवाली पर रिलीज होने वाली है। दोस्तों टाइगर 3 के बाद अगर Salman Khan की कोई एक फिल्म इंटरेस्टिंग होने वाली है तो वो Karan Johar की मूवी बन सकती है। आप इस पर क्या कहेंगे?
तो दोस्तों सुना आपने कि Salman Khan Karan Johar की फिल्म में आने वाले हैं, लेकिन इस बार एक्शन ज्यादा दिखाया जा सकता है। इस पर आपका क्या कहना है? क्या Karan Johar की फिल्म में एक्शन से कुछ उम्मीदें हैं आपकी? अपनी राय कमेंट सेक्शन पे जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Bye bye and take care.